नमस्कार दोस्तों, मैं चिन्मय होता, आप देख रहे हैं chinmayazone. दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा automatic gas stove या ग्लास स्टोव का जो कंट्रोलर खराब होता है उसको कैसे repair करा जाता है, उसी के बारे में ये video है। आशा करता हूं कि ये video आपको पसंद आएगी।
दोस्तों, ये है Surya Galaxy automatic glass stove या gas stove. दोस्तों, ये जो automatic gas stove है उसका जो कंट्रोलर है वो ख़राब हो जाता है। वो जो ख़राब हो जाता है हम उसको कैसे repair कर पाएंगे, उसी के ऊपर ये video है। अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मेरा दूसरा, अ, video है, आई बटन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, उससे आप डिटेल आपको मिल जाएगा। ये जो है इसको हम कंट्रोलर कहते हैं, यहीं पे वो कंट्रोलर रहता है। ये खराब हो जाता है। ये जो खराब हो जाता है हम उसको कैसे repair कर पाएंगे, इसी के ऊपर ये video है। ये, ये जो आप देख रहे हैं इसको कंट्रोलर कहते हैं। ये नया वाला कंट्रोलर है, हम वो पुराने वाले को निकाल के इसको हम कंट्रोलर लगाएंगे। ठीक है दोस्तों।
दोस्तों, ये एक छोटी सी जानकारी मैं दिया हूं। मेरा कंप्लीट video पहले से बना हुआ है, मैं आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पे जाके पूरा फुल video आप देख, देखिए और कैसे repair होता है आप सबको उसका नॉलेज आ जाएगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों, अगर ये video आपको पसंद आया तो लाइक, कमेंट और शेयर कर देना और मेरे आने वाले हर video के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।